प्यारे दोस्तों, आज हम आपके लिए फिर से एक जानकारी से भरा हुआ रोचक मनोरंजक कार्यक्रम लेकर उपस्थित हुए हैं। हमारे आसपास हरे हरे पेड़ पौधे और उनकी हरी हरी पत्तियाँ सबका मन हर लेते हैं। आज हम इन्हीं पत्तियों के बारे में आपको रोचक जानकारी देने जा रहे हैं। जैसा कि सभी जानते हैं कि पत्तियाँ पेड़ पौधों के तने और शाखाओं से निकलती हैं, लेकिन क्या आप जानते हैं ये तने या शाखाओं के प्रत्येक भाग से नहीं निकलती? ये तने या शाखाओं की गांठों से निकलती हैं, जिन्हें वानस्पतिक रूप से पर्वसंधियाँ बोला जाता है। तो पत्तियाँ सदैव गांठों से निकलती हैं और इन गांठों को क्या बोलते हैं? पर्वसंधियाँ बोलते हैं। अब पत्ती के अंगों के बारे में विचार करें तो पत्ती के हमें दो प्रमुख अंग दिखाई देते हैं, एक तो पत्ती का चपटा हुआ भाग और दूसरा पत्ती का डंठल। आइए हम एक चित्र के माध्यम से इसे आपको समझाते हैं। ये देखिए, एक पत्ती का चित्र है। इसमें आपको ये एक चपटा भाग दिखाई दे रहा है जिसे फलक बोलते हैं। ये चपटा हुआ भाग जिसे फलक कहते हैं और दूसरा ये पतला भाग जो दिखाई दे रहा है इसे डंठल बोलते हैं और डंठल को वृंत भी कहते हैं। इसमें एक जो पत्ती के बीच में एक रेखा दिखाई दे रही है इसे मध्य सिरा कहते हैं। ये मध्य सिरा है। तो पत्ती के प्रमुख दो अंग कौन-कौन से हुए? एक तो ये चपटा हुआ भाग जिसे फलक कहते हैं और दूसरा ये डंठल जिसे वृंत कहते हैं। देखिए हमारे पास एक पत्ती है। ये पत्ती का चपटा भाग, जैसा कि हमने चित्र में दिखाया था, ये चपटा हुआ भाग क्या कहेंगे इसे? इसे फलक कहेंगे। और ये पत्ती का डंठल, इसे क्या कहते हैं? इसे वृंत कहते हैं। कुछ पत्तियों में यह वृंत पाया जाता है और कुछ पत्तियों में यह वृंत नहीं पाया जाता। जैसे घास आदि में यह वृंत नहीं पाया जाता, पत्तियों में ये देखिए वृंत इनमें नहीं है, केवल पत्तियाँ हैं। तो फलक और वृंत के आधार पर पत्तियों को दो भागों में विभक्त किया जा सकता है। फलक तथा इस डंठल जिसे वृंत कहते हैं, इसके आधार पर पत्तियों को दो भागों में हम बांट सकते हैं, एक तो सरल पत्ती और दूसरा संयुक्त पत्ती। सबसे पहले हम आपको सरल पत्ती के बारे में बताने जा रहे हैं कि आखिर सरल पत्ती होती क्या है और इसे सरल पत्ती क्यों कहते हैं। देखिए, ये जैसा हमने बताया था कि ये चपटा भाग फलक कहलाता है और ये डंठल जिसे वृंत कहते हैं। तो सरल पत्ती की ये विशेषता होती है कि इसमें एक ही एक वृंत होता है और एक फलक होता है। ये ध्यान देने की बात है कि केवल एक फलक होगा, ये देखिए एक फलक और ये एक वृंत होगा। ये जो भाग दिखाई दे रहा है आपको, इसे कलिका कहते हैं। यहीं से पत्ती की ये उत्पत्ति हो रही है और ये शाखा है।
तो सरल पत्ती की ये विशेषता है कि इसमें एक फलक और एक ये वृंत होता है। जैसे कि हमारे पास एक सरल पत्ती है, ये पीपल की पत्ती। देखिए, इसमें ये जो चपटा हुआ भाग जिसे फलक कहते हैं और ये डंठल जिसे वृंत कहते हैं, देखिए ये यहाँ से निकल रहा है तो एक वृंत है और एक फलक है, इसलिए इसे सरल पत्ती कहते हैं। लेकिन संयुक्त पत्ती में ऐसा नहीं होता। संयुक्त पत्ती में आपको दिखाते हैं, देखिए ये संयुक्त पत्ती का चित्र है। इसमें कई वृंत होते हैं, छोटे-छोटे, देखिए ये वृंत दिखाई दे रहे हैं, ये देखिए छोटे-छोटे वृंत हैं और प्रत्येक वृंत पर एक पत्रक लगा हुआ है। ये देखिए ये पत्रक लगा हुआ है, बीच में ये मध्य सिरा है। तो पत्ती तो ये पूरी, इस पूरे भाग को पत्ती कहेंगे, ये छोटे-छोटे तो पत्रक लगे हुए हैं इसमें। तो संयुक्त पत्ती की ये विशेषता होती है कि इसमें कई वृंत होते हैं और प्रत्येक वृंत से छोटे-छोटे पत्रक लगे होते हैं। जैसे नीम की पत्ती, सबसे अच्छा उदाहरण नीम की पत्ती का है। देखिए ये नीम की पत्ती है, इसमें देखिए ये, ये छोटा सा वृंत और इस वृंत से ये पत्रक निकले हुए हैं, ये देखिए। तो ये संयुक्त पत्ती हुई। सरल और संयुक्त पत्ती में यही सबसे प्रमुख अंतर है। अब हम आपको बताते हैं, जैसा कि आप जानते ही होंगे कि पत्तियाँ सूर्य के प्रकाश की उपस्थिति में भोजन का निर्माण करती हैं और प्रत्येक पत्ती पर सूर्य का प्रकाश पहुँचना चाहिए, इसलिए पत्तियाँ एक निश्चित क्रम में लगी रहती हैं, चाहे तने पर लगी हो या शाखाओं पर लगी हो। तो इस निश्चित क्रम को कहते हैं पर्ण-विन्यास। इस निश्चित क्रम को क्या कहते हैं? पर्ण-विन्यास। और पत्तियों के लगे रहने का क्रम ये तीन प्रकार का होता है। आइए हम आपको इस पत्तियों के लगे रहने के क्रम के बारे में बताते हैं, जिसे पर्ण-विन्यास कहते हैं। सबसे पहले एकांतर पर्ण-विन्यास आता है। पर्ण-विन्यास किसे कहते हैं? पत्तियों के शाखा या तने पर लगे रहने का क्रम पर्ण-विन्यास कहता है, कहलाता है। और देखिए सबसे पहले हम एकांतर पर्ण-विन्यास के बारे में आपको बताते हैं। हमने पहले भी बताया था कि पत्तियाँ सदैव गांठों से निकलती हैं। देखिए तो एकांतर पर्ण-विन्यास, ये देखिए एकांतर पर्ण-विन्यास की ये विशेषता है कि एक गांठ से एक पत्ती निकलती है।
एक पत्ती दाईं ओर और दूसरी गांठ से एक पत्ती बाईं ओर, यानी एक गांठ से एक ही पत्ती निकलेगी। ये देखिए, एक दाईं ओर निकली है और दूसरी बाईं ओर। ऐसे ही आगे क्रमशः निकलती हैं पत्तियाँ, एक गांठ से दाईं ओर और दूसरी गांठ से बाईं ओर। तो इसे एकांतर पर्ण-विन्यास कहते हैं। जैसे गुड़हल की पत्ती, देखिए ये हमारे पास गुड़हल की पत्ती है। अब देखिए ये एक गांठ से दाईं ओर पत्ती निकल रही है और ये बाईं ओर, दाईं ओर फिर बाईं ओर, यानी एकांतर पर्ण-विन्यास की ये विशेषता है कि इसमें एक गांठ से एक ही पत्ती निकलती है, एक दाईं ओर निकलेगी और दूसरी बाईं ओर। अब एकांतर पर्ण-विन्यास के बाद दूसरा पर्ण-विन्यास आता है जिसे कहते हैं सम्मुख पर्ण-विन्यास। सम्मुख पर्ण-विन्यास की यह विशेषता होती है कि इसमें एक गांठ से दो पत्तियाँ निकलती हैं, आमने सामने पत्तियाँ निकलती हैं। देखिए जैसे इस चित्र में यह सम्मुख पर्ण-विन्यास, यानी एक गांठ से दो पत्तियाँ निकली हैं, आमने सामने ये पत्तियाँ निकलती हैं। देखिए जैसे कि अमरूद की पत्ती, देखिए हम आपको समझाते हैं। ये देखिए अमरूद की पत्ती, इसमें देखिए आमने सामने पत्तियाँ निकली हैं, एक गांठ से दो पत्तियाँ, एक इधर एक इधर। ये हो गया सम्मुख पर्ण-विन्यास। इस पर्ण-विन्यास के बाद एक और पर्ण-विन्यास आता है जिसे कहते हैं चक्करदार पर्ण-विन्यास। ये चक्करदार पर्ण-विन्यास, इस पर्ण-विन्यास की यह विशेषता होती है कि इसमें एक गांठ से तीन या तीन से अधिक पत्तियाँ निकलती हैं। ये देखिए एक गांठ से तीन या तीन से अधिक पत्तियाँ निकलती हैं। चक्करदार पर्ण-विन्यास का सबसे अच्छा उदाहरण कनेर, जिसमें पीले पीले फूल निकलते हैं। ये देखिए कनेर की पत्तियाँ, देखिए एक गांठ से तीन या तीन से अधिक पत्तियाँ निकली हुई हैं, तो इसे ये चक्करदार पर्ण-विन्यास हुआ। ये तो थी पत्तियों के बारे में जानकारी। अब थोड़ी सी पत्तियों की संरचना के बारे में हम आपको बताते हैं। पत्तियों को सूक्ष्मदर्शी से देखें, सूक्ष्मदर्शी यानी जिसमें छोटी चीज बड़ी दिखाई देती है, तो सूक्ष्मदर्शी से देखें तो इसमें पत्तियों की सतह यानी ऊपरी सतह पर कुछ कम छिद्र दिखाई देते हैं और निचली सतह पर कुछ अधिक छिद्र दिखाई देते हैं। इन छिद्रों को हम स्टोमेटा कहते हैं। देखिए हम आपको एक चित्र के माध्यम से दिखा रहे हैं इन स्टोमेटा को। ये देखिए स्टोमेटा कहते हैं ये चित्र।
पत्ती की ऊपरी सतह पर कुछ कम छिद्र दिखाई देते हैं, निचली सतह पर ज़्यादा छिद्र दिखाई देते हैं। इन्हें रंध्र कहते हैं या स्टोमेटा कहते हैं। अब इन स्टोमेटा का आखिर काम क्या होता है, ये स्टोमेटा क्या करते हैं, इनकी विशेषता क्या है? ये स्टोमेटा जो होते हैं ये गैसों का आदान प्रदान करते हैं। यानी जैसा कि हम सभी जानते हैं, जितने भी जीवधारी हैं सब श्वसन करते हैं, पेड़ पौधे भी श्वसन करते हैं, तो इन्हें गैसों के आवागमन की आवश्यकता होती है। तो इस आवागमन के लिए ये छोटे-छोटे छिद्र होते हैं जिन्हें स्टोमेटा कहते हैं। और ये स्टोमेटा जो हैं वो खुल और बंद हो सकते हैं। दिन में अधिकतर ये स्टोमेटा खुले रहते हैं। ये थी पत्तियों की संरचना के बारे में बात। बच्चों, जैसा कि आप जानते हैं कि पत्तियाँ छोटी भी होती हैं, बड़ी भी होती हैं। केले और ताल, ताड़ की पत्तियाँ बहुत बड़ी-बड़ी होती हैं। और एक पत्ती के बारे में और आपने सुना होगा, बहुत ही आश्चर्यजनक पत्ती है जिसे छुई मुई का पौधा कहते हैं। छुई मुई के पौधे की ये विशेषता होती है कि उसकी पत्तियों को अगर छू लें तो मुरझा जाती हैं। पता है आपको क्यों मुरझा जाती हैं? वो एक विशेष गति के कारण मुरझा जाती हैं और फिर कुछ समय पश्चात अपनी पूर्वावस्था में वापस आ जाती हैं। कुछ पत्तियाँ विशेष कार्यों को संपादित करने के लिए रूपांतरित हो जाती हैं। तो ऐसी ही कुछ पत्तियों के बारे में अब हम आपको बताते हैं। जैसे नागफनी का पौधा। नागफनी के पौधे में पत्तियाँ जल की कमी के कारण कांटों में परिणत हो जाती हैं। जैसा कि इस चित्र में हम आपको दिखा रहे हैं, ये नागफनी का पौधा है। इसमें पत्तियाँ देखिए कांटों में परिणत हो गई हैं। कांटों में क्यों बदल जाती हैं? क्योंकि जिससे बाष्पोत्सर्जन कम हो सके, यानी पानी जो है बाष्प में कम मात्रा में बाहर निकल सके। क्योंकि ये नागफनी का पौधा ऐसे स्थानों पर उगता है जहाँ पर जल की कमी होती है, इसलिए पत्तियाँ कांटों में परिणत हो जाती हैं। तो ये विशेष कार्य को संपादित करती हैं। ऐसे ही एक और आश्चर्यजनक पौधे की पत्तियों के बारे में हम आपको बताने जा रहे हैं। ये पौधा है कलश पादप, कीट भक्षी पौधा। ये कीटों का भक्षण करता है और इसकी पत्तियाँ एक कलश का रूप ले लेती हैं। देखिए, ये चित्र के द्वारा हम आपको कलश पादप दिखा रहे हैं। ये देखिए, ये पत्ती का अगला भाग है और ये फिर धीरे से आगे चलकर एक कलश के रूप में परिणत हो जाता है। अब इसके बाद कुछ और प्रकार की भी पत्तियाँ होती हैं, जैसे एक हृदयाकार पत्ती है जिसे आपने देखा भी होगा। जैसे इस चित्र में हम आपको दिखा रहे हैं कि इसका आकार कैसा होता है, हृदय का आकार का। देखिए, ये हृदय आकार पत्ती है। इसका सबसे अच्छा उदाहरण बताएँ क्या होता है? पान। पान की पत्ती, ये देखिए, ये पान की पत्ती है, इसका आकार हृदय के तरह होता है। इस पत्ती के बाद अब हम आपको कुछ और प्रकार की पत्तियों के बारे में बता रहे हैं। जैसे ये आम की पत्ती। आम की पत्ती आप देखें तो इसका ये ऊपर की सतह चिकनी होती है और ये किनारे भी इसके चिकने होते हैं, यानी कटे फिटे नहीं होते। लेकिन इसके विपरीत अगर हम अशोक की पत्ती देखें तो अशोक की पत्ती के ये किनारे देखिए लहरदार होते हैं। ये देखिए लहरदार किनारे, इसलिए इसे लहरदार पत्ती कहते हैं। एक और पत्ती के बारे में हम आपको बता रहे हैं, जो गुलाब की पत्ती। गुलाब में कितने अच्छे अच्छे फूल आते हैं। इसकी पत्तियाँ देखें तो आरी जिससे बड़े ही लोग उपयोग में लाते हैं फर्नीचर वगैरह बनाने के लिए, तो इसके जो पत्ती है इसके किनारे बिल्कुल आरी की तरह होते हैं, आरी के दांत जैसे होते हैं, देखिए कटे हुए। तो बच्चों, ये पत्ती के बारे में जानकारी थी। अब कुछ ऐसी पत्तियाँ हैं जो जिनका उपयोग हम दैनिक जीवन में करते हैं और बहुत लाभदायक हैं। कुछ लोग सुबह उठकर गरम-गरम चाय पीते हैं और जिससे चाय बनाई जाती है ना, छोटे-छोटे काले-काले दाने आपने देखे होंगे। और पता है ये काले-काले दाने कैसे बनाए जाते हैं? ये चाय का झाड़ीनुमा पौधा होता है और इसी झाड़ीनुमा पौधे की पत्तियों को सुखाकर चाय बनाई जाती है। ऐसी ही एक और पौधे के पत्तियों के बारे में हम आपको बता रहे हैं। एक पौधा है तुलसी का पौधा। इसकी पत्तियाँ भी बहुत काम में आती हैं, जैसे बुखार आदि में सही करने के काम आती हैं। संभवतः आपकी मम्मी इसकी पूजा भी करती होंगी। और भी ऐसे कई प्रकार के पौधे हैं जिनकी पत्तियाँ दैनिक उपयोग में काम में लाई जाती हैं, जैसे पुदीना का पौधा, धनिया इत्यादि। और यूकेलिप्टस का पौधा भी बहुत ज्यादा काम में लाया जाता है, इससे भी विभिन्न प्रकार की औषधियाँ बनाई जाती हैं। तो बच्चों, ये थी पत्तियों के बारे में जानकारी। आगे भी हम आपके लिए ऐसा ही मनोरंजक कार्यक्रम लेकर आएँगे।